अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएँ ताकि हर अपडेट आप तक पहुँच सके।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Prabhasakshi और मैं हूं आपके साथ रेणु तिवारी। यह हमारा खास प्रोग्राम है पर्यटन पर, जिसमें आज हम आप लोगों को दिल्ली की भूतेली जगहों के बारे में बताने जा रहे हैं। भूत एक बहुत ही विवादित चीज़ है जिस पर कुछ लोग विश्वास करते हैं, जिन्हें डर भी लगता है, तो कुछ लोग इसे एक भ्रम के तौर पर लेते हैं। उनका मानना है कि भूत प्रेत जैसी कोई भी चीज़ नहीं होती है। हम इस वीडियो में आपको किसी भी तरह के अंधविश्वास को बढ़ावा नहीं दे रहे हैं। हम आपको आज दिल्ली में कुछ ऐसी भूतिया जगहों के बारे में बताएंगे जिनसे जुड़ी तमाम तरह की कहानियां हैं और उनसे जुड़े कई लोग भी हैं जिन्होंने इन चीज़ों को महसूस किया है। आप खुद इस वीडियो को देखिए और इनसे जुड़ी जो कहानियां हैं उस पर आप अपने दिमाग के रूप से इस पर विश्वास कर सकते हैं और नहीं भी कर सकते हैं। हमारी तरफ से आपको किसी भी तरह का अंधविश्वास आपके अंदर जगाने की बिल्कुल भी कोशिश नहीं है। यह एक मनोरंजक वीडियो है जिसमें हम आपको दिल्ली की कुछ हॉन्टेड चीज़ों के बारे में बताने जा रहे हैं। तो पूरा वीडियो देखिए, विस्तार से देखिए हमारी ये रिपोर्ट। दिल्ली में कई तरह के आकर्षक ऐतिहासिक स्थल, पुराने महल, स्मारक, कब्र, राजा रानियों, राजकुमारों जैसी कहानियों से भरा हुआ है। आपको बता दें कि दिल्ली अपने पर्यटक स्थल, खाने आदि चीज़ों के लिए ही नहीं बल्कि असामान्य गतिविधियों के लिए भी मशहूर है। दिल्ली में ऐसी जगहें हैं जो अपने भूतिया कहानियों के लिए बेहद ज़्यादा मशहूर मानी जाती हैं। ये सब सुनकर तो आपके मन में भी यह जानने की इच्छा होगी कि दिल्ली में ऐसी कौन सी जगहें हैं जो भूतिया मानी जाती हैं। तो चलिए आज इस वीडियो में हम आपको उन्हीं जगहों के बारे में बताने जा रहे हैं। सबसे पहले आपको बताते हैं दिल्ली कैंट के बारे में। दिल्ली छावनी क्षेत्र दिल्ली कैंट के रूप में जाना जाता है। इस जगह को दिल्ली की सबसे भूतिया जगह बताया जाता है। ये जगह आपको दिन में बेहद खूबसूरत और आकर्षक लगेगी, लेकिन रात होते ही ये प्लेस किसी भूतिया जगह से कम नहीं लगता है। कई लोगों ने यहाँ पर अजीब घटनाओं का अनुभव किया है। इस जगह को लेकर ऐसा कहा जाता है कि यहाँ एक महिला को मार दिया गया था, जिसके बाद से उसकी आत्मा भटक रही है।
साथ ही यहाँ से निकलने वाले लोगों ने यह भी बताया है कि यह महिला सफ़ेद साड़ी पहनकर लोगों से लिफ्ट मांगती है और फिर अचानक से गायब हो जाती है। यहाँ तक ये भी कहा जाता है कि कई बार लिफ्ट मांगने के बाद अगर कोई गाड़ी नहीं रोकता है तो यह महिला उसका पीछा करती है और दूर तक उसे भगा ले जाती है। तो ये थी दिल्ली कैंट की घटना। इसके अलावा अब हम आपको बताते हैं दिल्ली द्वारका सेक्टर 9 के मेट्रो स्टेशन के बारे में। यह भी एक भूतिया जगह मानी जाती है। द्वारका का ये भीड़ भाड़ वाला स्टेशन प्रेत बाधित स्थानों में से एक है। स्टेशन में प्रवेश करने से पहले आपको एक बड़ा पेड़ दिखाई पड़ेगा। उसको लेकर कहा जाता है कि यहाँ एक महिला की आत्मा रहती है जो दिन में किसी भी समय आपके सामने दिखने लगती है। यहाँ से गुजरने वाले कुछ लोगों का कहना है कि उन्हें यहाँ पर थप्पड़ लगने का भी अनुभव हुआ है। यहाँ तक कि इस भूत को देखते ही बाइक और कार चालकों के फुटपाथ पर दुर्घटनाग्रस्त होने की भी खबरें आई हैं। साथ ही लोगों का ये भी कहना है कि उनकी गाड़ी के आगे एक औरत आ जाती है जो तेज़ रफ्तार से आगे दौड़ती है और उसके बाद गायब हो जाती है, जिसकी वजह से ये दुर्घटनाएँ होती हैं। अब आपको बताते हैं हाउस नंबर डब्ल्यू थ्री के बारे में। पॉश ग्रेटर कैलाश क्षेत्र के ठीक बीच में यह शानदार महलनुमा घर लंबे समय से कई भयानक कहानियों का विषय बना हुआ है। कहा जाता है कि जिस बुजुर्ग दंपत्ति की यहाँ हत्या कर दी गई थी, उसके बाद उनकी आत्मा ने अपने प्यारे घर को कभी नहीं छोड़ा। कुछ लोग जिन्होंने इन कहानियों के पीछे की वास्तविकता का पता लगाने के लिए घर में समय बिताने की हिम्मत की, तो उन्होंने आवास में एक लटकी हुई अनछुई उपस्थिति का अनुभव किया है। कुछ राहगीरों ने घर से रोने, फुसफुसाने और हंसी की आवाज़ें भी सुनी हैं। दिल्ली वालों ने इसको बहुत ही ज़्यादा सीरियस रूप में इसे भूतिया घर भी घोषित कर दिया है। दिल्ली वालों के जहन में यहाँ से जुड़ी कई कहानियाँ इतनी गहरी हैं कि इस घर पर कोई कब्जा करने तक की हिम्मत नहीं करता है। अब आपको बताते हैं दिल्ली के फ़िरोज़ शाह कोटला किले के बारे में। यह दिल्ली में घूमने के लिए सबसे प्रसिद्ध जगह मानी जाती है। साथ ही ये प्रेत बाधित स्थानों में से भी एक माना जाता है। यहाँ तक कि इसका उल्लेख कई बड़ी किताबों में भी किया गया है। चौदहवीं सदी का यह किला लोगों को अपनी ओर हमेशा आकर्षित करता है। आपको बता दें कि इस किले का निर्माण चौदहवीं शताब्दी में दिल्ली में तुगलक ने करवाया था। ऐसा माना जाता है कि किले में कई जिन रहते हैं, इसलिए रात के समय या सूर्यास्त के बाद इस किले के पास कोई भी नहीं जाता है। लोग तो यहाँ हर गुरुवार जिन को खुश करने के लिए मोमबत्तियाँ, अगरबत्तियाँ और प्रसाद चढ़ाने के लिए आते हैं। इसके अलावा दिल्ली का एक बहुत ही खूबसूरत जंगल कहा जाता है जिसका नाम है भूली भटियारी। इसे भी लोगों ने भूतिया घोषित कर दिया है।
आपको बता दें कि इस जगह का नाम उस व्यक्ति के नाम पर रखा गया है जो इस जगह पर काम करता था और उसका नाम भू अली भट्टी था। इस महल का निर्माण चौदहवीं शताब्दी में तुगलक शासकों द्वारा शिकार के दौरान इस्तेमाल करने के लिए बनवाया गया था। अंधेरा होने के बाद लोग इस महल में जाने से बचते हैं। कई लोगों का कहना है कि इस जगह से रोने की आवाज़ें आती हैं। यहाँ का माहौल ऐसा है कि फड़फड़ाते पक्षी और भिनभिनाती रातों के कीड़े भी यहाँ पर बहुत ज़्यादा डरावने माहौल को उत्पन्न करते हैं। सूर्यास्त के बाद लोगों को परिसर में प्रवेश करने से रोका जाता है। यहाँ पर हमेशा पुलिसकर्मी तैनात रहते हैं और शाम के समय लोगों की आवाजाही को रोकते हैं। अब आपको बताते हैं जमाली कमाली मकबरा और मस्जिद के बारे में। ऐसा कहा जाता है कि सूफियों और संतों की आत्माएं कभी नहीं मरती हैं और हमेशा अपनी कब्रगाहों और उसके आसपास घूमती रहती हैं। पंद्रहवीं शताब्दी के मुगल युग के मकबरे की बात आती है तो इस तरह की कहानियाँ मानो वास्तविक लगने लगती हैं। यहाँ पर वह जगह हैं जो 1535 के दौरान रहस्यवादी जमाली और कमाली की कब्रें स्थित हैं। लोगों ने यहाँ जानवरों के चिल्लाने की आवाज़ें सुनी हैं और ऐसा आवाज़ें कई बार उन्हें बहुत ज़्यादा डरा भी देती हैं। कुछ ने तो अपने बगल के पास एक ठंडी हवा को भी महसूस किया है, जिसे उन्होंने बहुत ही ज़्यादा भयानक रूप से अपने आप के सामने देखा है। ऐसा कहा जाता है कि यहाँ ऐसे जिन हैं जो इन संतों की कब्रों की रक्षा करते हैं और जो कभी भी नहीं मरते हैं और हमेशा ऐसे जिन आजू-बाजू कब्रिस्तान के घूमते रहते हैं। इसलिए यहाँ पर जाना लोग बहुत ज़्यादा अवॉइड करते हैं और यहाँ पर कई तरह की भूतिया कहानियाँ भी सुनाते हैं। तो आज हमने आपको बताया दिल्ली के कुछ हॉन्टेड प्लेस के बारे में। ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट के लिए देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप बने रहें Prabhasakshi के साथ। नमस्कार।